Mi 11X and Poco F3 और Redmi K40 के लिए जो है MIUIVN का 22.10.26 का Android 12 बिल्ड आया हुआ है। और इसके अंदर मैं कंप्लीट रिव्यू के साथ जो है आपको इंस्टॉलेशन भी दिखाऊंगा किस तरीके से इंस्टॉल करना है। बाकी अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ लीजिएगा, कंप्लीट रिव्यू रहेगा। बाकी क्या कुछ मिलता है, बैटरी बैकअप कैसी है, कस्टमाइजेशन इसके अंदर थोड़ा बहुत आपको मिल जाता है, उनके बारे में भी बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिएगा ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो इसके अंदर एम आई अकाउंट काम करता है, मैं फ़िलहाल लॉगिन नहीं किया हूँ, वर्किंग वर्किंग रहेगा। एंड यहाँ पे आपका MIUIVN का thirteen twenty two point one zero point two six beta हमें देखने को यहाँ पे मिल जाता है। अब चलते हैं इसके ऑल स्पेक्स के अंदर में। तो यहाँ पे जैसे कि हमें जो है एंड्रॉयड वर्जन 12 देखने को मिल जाता है और जो सिक्योरिटी पैच इसके अंदर है वो आपको नवंबर 2022 की बिल्कुल लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच मिलती है। कर्नल 4.19 बेस जो है पर कर्नल देखने को यहाँ पे मिल जाता है। और हम बैक करते हैं इसके मेन सेटिंग्स की तरफ हम यहाँ पे चलते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कनेक्शन एंड शेयरिंग की तो MIUI प्लस बीटा आपको यहाँ पे मिल जाता है, साथ साथ एम आई शेयर भी देखने को मिलेगा। कास्ट की बात करें तो कास्ट भी इसके अंदर बिल्कुल वर्किंग रहने वाला है। और अगर हम चले यहाँ पे वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन की तरफ तो यहाँ पे लाइब्रेरी के अंदर आपको जो वॉलपेपर्स मिलते हैं वो MIUI 13 के सभी वॉलपेपर्स मिल जाएंगे। हालांकि इसके थीम्स की बात करें तो यहाँ पे मिल जाएगा, इंपोर्ट आप कर पाओगे। जो थीम स्टोर है वो पूरा चाइनीज़ में आपको देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। ये रोम भी वैसे चाइनीज़ बेस्ड ही देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आपको जो है ये चाइनीज़ मिलता है। अब यहाँ पे always on display and lock screen की बात करें तो ऑलवेज ऑन आपको मिल जाएगा, बिल्कुल प्रॉपर काम करता हुआ। इसका सेटिंग्स जो है यहाँ पे कुछ इस तरीके से मिलती है। आप थीम स्टोर से भी और भी ऑलवेज ऑन यहाँ पे जो इसके ए ओ डी के हैं ये थीम्स जो है डाउनलोड कर सकते हो और अप्लाई कर पाओगे। फिलहाल मैं यहाँ पे जो है इसको ही अप्लाई करता हूँ। और यहाँ पे आप देखोगे तो जैसे कि ये बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर रहा है, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं मिलता है। और इसे नोटिफिकेशन लाइट भी मिल जाएगा, डबल टैप टू बैक काम करा। चार्जिंग एनिमेशन की अगर बात करें तो साइड में मैं आपको दे दे रहा हूँ, तीनों चार्जिंग एनिमेशन आप साइड में देख सकते हो किस तरीके से रहेगा। एंड यहाँ पे आपको जो है डिसेबल रिबूट मेन्यू मिल जाता है, जिससे आपका पावर मेन्यू को आप यूज़ नहीं कर पाओगे लॉक स्क्रीन के अंदर में। हालांकि आप थोड़ी देर तक होल्ड करके रखते हो तो ज़रूर आपका डिवाइस रिबूट हो जाएगा, रिस्टार्ट ज़रूर हो जाता है, बट पावर मेन्यू का ऑप्शन नहीं मिलेगा जिससे आप ऑफ कर पाओ। ऑफ नहीं कर सकते बट रिबूट ज़रूर हो जाएगा थोड़ी देर, जैसे कि हम होल्ड करके रखते हैं पावर बटन को ही थोड़ी देर तक तो रिबूट हो जाता है, वो हो जाएगा बट पावर मेन्यू का ऑप्शन नहीं मिलेगा। वैसे इसके अंदर में एडवांस पावर मेन्यू भी मिल जाता है। वैसे तो आपको थ्री पैनल वाला जो है ये देखने को मिल जाता है। यहाँ पे भी मैं जैसे कि चेंज कर रहा हूँ तो ये चेंज नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे एक बार आपको डिवाइस रिस्टार्ट करना पड़ेगा तब जाके ये जो है अप्लाई हो जाएगा, वैसे आप चेंज कर पाओगे। बट इसके अंदर जो डिफ़ॉल्ट है थ्री पैनल वाला मिलता है। यानी यहाँ पे अनरीड मैसेज या रिप्लाई टू मैसेज ये सब ऑप्शंस मिल जाएंगे। और फिर डिस्प्ले के अंदर जाते हैं तो यहाँ पे एंटी फ्लिकर मोड जो दिया गया है ये बिल्कुल काम कर रहा है, इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं है। रीडिंग मोड, कलर स्कीम ये भी बिल्कुल वर्किंग मिल जाता है और रिफ्रेश रेट भी कस्टम वाला भी मिल जाएगा, जिसमें आप यहाँ पे 90 हर्ट्ज़ या फिर 60 हर्ट्ज़ या फिर 120 हर्ट्ज़ तक का जो है आप आराम से सेट कर सकते हो इसके अंदर में।
और बाहर में फिर हमें एआई जो इमेज इंजन के ऑप्शंस जो इसके अंदर मिलते हैं वो सारे आपके काम करने वाले हैं। तो आप यहाँ से इनेबल एंड डिसेबल कर पाओगे और फॉन्ट्स मिल जाएगा। और साथ साथ यहाँ पे सिस्टम एनिमेशंस भी दिया गया, तो एनिमेशन ड्यूरेशन भी आप सेट कर पाओगे। साथ साथ रीबाउंड एनिमेशन मिलेगा, डिफ़ॉल्ट इसके अंदर वैसे एक सेट रहता है, तो आप यहाँ से इनेबल डिसेबल इसे कर पाओगे। फिर रोटेशन है जो कि काम करे और यहीं पे पिक्चर इन पिक्चर जो कि साइज़ का दिया गया है, पिक्चर इन पिक्चर का साइज़ जो है यहाँ से आप कंट्रोल कर पाओगे। और अब हम यहाँ पे चलते हैं इसके साउंड एंड टच की तरफ। तो यहाँ पे आपको साउंड असिस्टेंट मिल जाएगा जिसमें आप मल्टीपल ऑडियो सोर्सेज को इनेबल कर पाओगे। एडिशनल सेटिंग्स में बाकी के साउंड के ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं इनेबल डिसेबल करने के लिए। और इसके अंदर जो साउंड इफेक्ट दिया गया यानी कि डॉल्बी हो गया, फिर एम आई साउंड एनहांसर जो हो गया, कस्टम इफेक्ट्स हो गए, सभी काम करें। साउंड इफेक्ट का साउंड इफेक्ट का सारे ऑप्शंस काम करें। और टच के अंदर यहाँ पे जो वीडियो चल रही है इस पर वाइब्रेशन पूरा आपको फील होगा। हैप्टिक फीडबैक आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो, उसका लेवल कितना आपको रखना है, बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर रहा है। वहीं नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर के अंदर में आपको यहाँ पे कंट्रोल सेंटर मिल जाएगा स्टाइल, जिसमें आप ओल्ड एंड न्यू वाला इनेबल कर सकते हो। यहाँ से अगर आपको म्यूजिक चाहिए म्यूजिक आप इनेबल कर पाओगे, डिसेबल कर सकते हो कार्ड को एंड चेंज कर सकते हो कॉल साइट को, तो ये सब आपको मिल जाएगा यहाँ पे। और बैक करते हैं तो यहाँ पे जो है हमें देखने को मिल जाता है इसकी पूरी कस्टमाइजेशन MIUI 13 का जो कंट्रोल सेंटर है इसकी कस्टमाइजेशन मिल जाएगी। सबसे पहले तो सेटिंग्स मिल जाती है, इसके जो टाइल डिज़ाइन है वो आप यहाँ पे चेंज कर पाओगे, बैकग्राउंड फ्रेम कलर कैसा होना चाहिए, या फिर आप पिक्चर लगा सकते हो गैलरी से भी अपनी जो कस्टम पिक्चर है वो भी आप चाहो तो लगा सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आपको मिलने वाली है, एक एक मैं करके नहीं दिखा रहा हूँ यहाँ पे क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम इस पर लग जाएगा, तो सिर्फ आपको समझा दे रहा हूँ मैं यहाँ पे ये। और फिर यहाँ पे एडजस्ट मिल जाता है जो कि आपके सेप मिल जाते हैं, स्मॉल टाइल जो आपके मिलने वाले हैं यहाँ पे, उनको रिडिज़ाइन यहाँ पे कर पाओगे। इन पे बैकग्राउंड कलर कैसा होना चाहिए, फिर बाकी के आप देखोगे तो यहाँ पे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, कलर का जो फाइनल कलर यानी कि कौन सा होना चाहिए वो सब आप कर पाओगे। और नीचे फिर मिलता है साउंड ऑन साउंड और ब्राइटनेस के लिए, तो यहाँ जो है आप अपने ब्राइटनेस का कलर चेंज कर पाओगे और साउंड का, तो यहाँ एक एक मैं करके दिखाता हूँ आपको, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। इस तरीके जो है कलर आप चेंज कर पाओगे, बैकग्राउंड का फाइनल कलर कौन सा होना चाहिए वो सब आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। तो आपको एक एक ऑप्शन आपको मिल जाता है, आराम से आप यहाँ पे कस्टमाइज़ कर पाओगे। आप देखोगे तो यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलते हैं, इसमें भी जो है पिक्चर फ्रॉम गैलरी मिल जाता है, तो पिक्चर आप लगा पाओगे। तो ये सारी चीज़ें आपको मिलती थी। पूरा आपका जो है MIUI 13 के लिए ही मिलने वाला है। यहाँ पे जितने टोगल टाइल्स मिलते हैं सभी के लिए है। और स्टेटस बार के अंदर कलर नोटिफिकेशन आइकन आप इनेबल कर पाओगे, नोटिफिकेशन आइकन ऑफ नंबर कितने होने चाहिए वो आप कर पाओगे, कनेक्शन स्पीड यहाँ से इनेबल कर पाओगे जो कि इंटरनेट स्पीड है आपका। एंड नीचे फिर नोटिफिकेशन सेट शॉर्टकट्स हो गया। और यहीं पे जो है आपको कुछ जो है सेट्स भी मिल जाते हैं, ऑल लाइंस का या फिर नंबर ऑफ लाइन्स ये सब कर पाओगे। नॉच आपको हाइड करना है तो यहाँ से आप आराम से हाइड कर पाओगे, हाइड हो जाता है। और फिर नेटवर्क से रिलेटेड सेटिंग्स कुछ मिल जाती है, जैसे कि स्टेटस बार पे जो नेटवर्क टाइप है किस तरीके से शो होना चाहिए, थ्री जी फोर जी वो आप कर पाओगे। और वेदर भी आप यहाँ से इनेबल कर सकते हो, सिटी शो कर सकते हो, ये सब आपको यहाँ पे मिल जाता है इसके अंदर में। और अब चलते हैं होम स्क्रीन की तरफ। तो सबसे पहले ऊपर आपको एनिमेशन स्पीड मिल जाता है और नीचे फिर सिस्टम नेविगेशन दिया गया है। हालांकि एनिमेशन के मामले में अगर हम बात करें तो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी स्मूथ एनिमेशन मिल जाता है, कोई यहाँ पे एनिमेशन में लैग नहीं है। या फिर आप बटन यूज़ करो या फिर जेस्चर यूज़ करो, दोनों ही अच्छे तरीके से यहाँ पे काम करें, कोई भी दिक्कत दोनों पे ही देखने को यहाँ पे नहीं मिलते। और नीचे फिर यहाँ पे आपको ऐप बोल्ट या फिर गूगल डिस्कवर इनेबल कर पाओगे और यहीं पे ऐप बोल्ट की जो सेटिंग्स हैं कुछ इस तरीके से बिल्कुल लेटेस्ट देखने को मिलने वाले इंटरफेस के साथ में। सर्च बार अगर आप चेंज करना चाहो तो चेंज कर सकते हो। इसके अंदर आपको जो है रिमूव टेक्स्ट फ्रॉम विजेट्स मिलता है और यहाँ पे जो आइकन साइज़ दिया गया है इसके अंदर बाय डिफ़ॉल्ट जो है आइकन पे टाइटल हाइड रहने वाला है, यानी कि शो ही नहीं करेगा। तो यहाँ पे जो ये ऑप्शंस दिए गए हैं ये पूरे आपके उसी आइकन के लिए दिए गए हैं, लेकिन यहाँ पे नीचे आपको आना है और यहाँ पे जो आइकन लेवल्स दिया गया है यहाँ से आप इसको जो है डेस्कटॉप वाले को डिसेबल रहता है इस तरीके से, तो इसको आप इनेबल कर लेना, स्टॉक या फिर टिकर टिकर जो दिया गया है ये आप इनेबल कर लेना। तो यहाँ से आपको शैडो भी इनेबल कर पाओगे अपने डॉक पे जो कि आपका होम स्क्रीन है उस पर, तो सब चीज़ों के लिए भी आपको मिलता है। बट इसका जो टाइटल है बाय डिफॉल्ट डिसेबल रहता है तो उसको आप यहाँ से इनेबल कर लेना। तो ये चीज़ आप कर लेना। फिलहाल नीचे आपको रिमूव टेक्स्ट फ्रॉम विजेट्स मिल जाएगा सब, और कुछ यहाँ पे ऐप ओपनिंग से रिलेटेड भी एनिमेशन जो स्पीड है वो सब आप कंट्रोल कर पाओगे, रिमूव कर सकते हो अनलॉक एनिमेशंस को, और स्क्रॉलिंग डेस्कटॉप हो गया ये सब मिल जाएगा। Always show clock in status bar मिल जाएगा। डबल टैप पे आपको क्या अप्लाई करना है वो आप कर पाओगे, यहीं से स्वाइप अप के लिए भी अप्लाई कर पाओगे, और अरेंज आइटम इन रिसेंट मिल जाता है। हालांकि इसके अंदर आपको आईओएस स्टाइल में जो है रिसेंट देखने को मिलता है, बाय डिफॉल्ट इसके अंदर जो कि दिया गया है, तो कुछ इस तरीके से ये मिल जाता है। और इसके अंदर में बाहर में आपको वॉलपेपर एंड थीम का ऑप्शन मिल जाता है। हालांकि इसका जो वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन है, पर्सनलाइजेशन दिया गया वहीं पे आप यूज़ कर पाओगे, पर बाहर भी दिया गया है। एंड सिक्योरिटी के अंदर तो फिंगरप्रिंट फेशियल लॉक दोनों ही अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं। और ये रोम जो है बाय डिफॉल्ट आपको डिक्रिप्टेड मिलेगा, यानी कि फ़ोन आपका नॉट इनक्रिप्टेड रहने वाला है। तो ये बाय डिफॉल्ट इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे एक सिक्योरिटी और मिल जाता है जो कि चाइनीज़ बेस्ड रोम में हमें मिलता है। तो यहाँ पे भी दिया गया अर्थक्वेक ये सब चीज़ें जो है दी गई हैं यहाँ पे, जो कि अर्थक्वेक को डिटेक्ट कर लेगा, अब कितना करेगा वो तो आने पे पता चलेगा। बाकी सेफ्टी इमरजेंसी है और प्राइवेसी प्रोटेक्शन है। बैटरी की अगर बात करें तो बैटरी ग्राफ कुछ इस तरीके से मिल जाता है और बैटरी बैकअप भी इसके अंदर आपको अच्छी ही देखने को मिलने वाली। तो बैटरी बैकअप में फिलहाल दिक्कत नहीं है, ऑप्टिमाइज चार्जिंग का ऑप्शन मिल जाता है, तो ये सारे ऑप्शन भी हैं, बट बैटरी अच्छी मिल जाती है। ऐप्स के अंदर में डुअल ऐप ऐपलो का आपका काम करने वाला है, एम आई प्रोटेक्शन भी दिया गया है। बाकी आपको एडिशनल सेटिंग्स मिल जाती है। हालांकि लैंग्वेज आपको देखोगे तो कुछ इस तरीके से जो है इतनी लैंग्वेज फिलहाल यहाँ पे देखने को मिल जाती है। इंडोनेशियन लैंग्वेज भी अवेलेबल है। एंड यहाँ पे आप रीजन चेंज कर पाओगे बाय डिफॉल्ट, जैसे कि आप देख ही सकते हो यूके का सेट है, बट हम जो है इंडिया का यहाँ पे सेट करते हैं तो यहाँ पर रीजन को भी आप आराम से चेंज कर पाओगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं मिलती। एंड जेस्चर है, क्विक बॉल मिल जाएगा, क्लियर स्पीकर भी दिया गया है, मेमोरी एक्सटेंशन भी मिल जाता है, टू जी बी तक का मेरा सिक्स जी बी वेरिएंट है, टू जी बी इसके अंदर देखने को मिल रहा है आपका, एट होगा तो उसमें फाइव तक थ्री मिल जाएगा। एंड फिर बाहर में यहाँ पे हमें जो है देखने को मिलने वाला है हमारा जो कि screen time and focus mode, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएगी। और बाहर में ही आपको स्पेशल फीचर भी दिया गया जिसमें गेम टर्बो है, video tool box, floating window, second space, MIUI lab and light mode, ये सब आपको मिल जाता है। बाहर में गूगल अकाउंट है और ऊपर में जैसे कि एम आई अकाउंट मिल जाता है, एम आई अकाउंट काम करता है। एंड गूगल डिस्कवर बिल्कुल आपका यहाँ पे लेटेस्ट रहता है, इसके अंदर जो विजेट्स हैं वो लेटेस्ट मिल जाते हैं। हालांकि होम स्क्रीन में भी आपको विजेट्स जो है यहाँ पे लेटेस्ट ही मिलते हैं, बस ये है कि थोड़े चाइनीज़ भी आपको यहाँ पे मिलेंगे, चाइनीज़ में भी।
क्योंकि चाइनीज़ बेस्ड ही है। कंट्रोल सेंटर में तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं, कंट्रोल सेंटर काफ़ी स्मूथ आपको मिल जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल स्मूथ है। हालांकि इसके अंदर अगर आप एडिट पे भी जाते हो तो एडिट के अंदर में भी यहाँ पे आपको ज़्यादा टाइल नहीं मिलते, दो ही हैं जैसे कि आप देख सकते हो। और यहाँ पे आपका जो वॉल्यूम पैनल है कुछ इस तरीके से रहेगा, बिल्कुल स्मूथ है, कोई भी यहाँ पे लैग नहीं है, फोर पैनल के साथ में आता है। और जो पावर मेन्यू हो तो आपको ऑलरेडी दिखाई दिया, थ्री पैनल के साथ आता है, रिकवरी पे एंड फास्ट फूड पे यहीं जा पाओगे। और इसके अंदर जो ऐप ओपनिंग दी गई है इसमें भी आपको जो है काफ़ी अच्छा एनिमेशन मिलता है और फास्ट ऐप ओपनिंग के साथ में है। और अगर आप देखोगे तो ऐप, ऐप जब क्लोज होता है उस पर भी एनिमेशन आपको कुछ इस तरीके से मिल जाता है। तो ये चीज़ें भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है। और रिसेंट तो बिल्कुल आपका यहाँ पे स्मूथ है ही, और साथ साथ आई स्टाइल में, आई स्टाइल में देखने को यहाँ पे मिल जाता है। अब हम इसको क्लियर करते हैं और आपको रैम थोड़ा दिखा दूँ, जैसे कि मेरा सिक्स जी बी वेरिएंट वाला है तो इसके अंदर two point six G B तक जो है फ्री हमें देखने को यहाँ पे मिल जा रहा है रैम। और अब बात करते हैं यहाँ पे इसके जो कि मोनेट के बारे में, तो वॉलपेपर बेस्ड कलर जो है यहाँ पे अभी अप्लाई नहीं होता सभी जगह, कुछ गूगल के एप्लीकेशन उन्हीं पे जो है अभी फ़िलहाल आपको देखने को मिलने वाला है यहाँ पे। एंड कैमरे की बात करें तो लाइका वाला कैमरा देखने को इसके अंदर में मिल जाता है, MIUI का लाइका वाला, जिसमें आप देखो तो यहाँ पे लाइका के जो है इफेक्ट्स आप फिल्टर जो है सब यूज़ कर पाओगे। यहाँ पे पोर्ट्रेट पर भी दिया गया है, नाइट पर भी मिल जाएगा। हालांकि इसके अंदर आपका एआई काम करता है, पोर्ट्रेट मोड भी काम कर रहा है, नाइट लाइट भी काम कर रहा है। और यहाँ पे अगर हम बात करते हैं इसके पैनोरमा मोड के बारे में, तो पैनोरमा मोड का भी यूज़ आप कर पाओगे। पैनोरमा मोड इसके अंदर बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर रहा है। एंड यहाँ पे आपको मून, सुपर मून का ऑप्शन दिया गया है, तो ये भी एक ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है, यहाँ पे दिया गया है। वैसे इसके अंदर, इस कैमरे के अंदर मुझे जो प्रॉब्लम मिली है वो स्लो मोशन के अंदर में ही, जैसे कि आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से दिखाता है और ऑटोमेटिक ये क्लोज होता रहेगा। जितनी बार आप ओपन करोगे कैमरा ये इसी तरीके से होता रहेगा। तो इसलिए आपको क्या करना है, सिंपली इसके ऐप में जाना है कैमरे के, और यहाँ से क्लियर जो है डाटा आपको सिंपली कर देना है, क्लियर ऑल डाटा। उसके बाद जब ओपन करो तो अब जो है स्लो मोशन पे मत जाना, क्योंकि इसके अंदर जैसे कि बताया स्लो मोशन का प्रॉब्लम है, इसी तरीके का प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगा, बार बार ऑटोमेटिक जो है क्लोज होता रहेगा। तो इसलिए यहाँ पे यूज़ ही ना करो इसका, तो बेटर रहेगा। बाकी फिर वीडियो के अंदर में आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक का, फोर के थर्टी नहीं, फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक का मिल जाता है और ये काम भी कर रहा है। तो एक बार आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो कैमरा वैसे आपका परफेक्ट है, बस स्लो मोशन का अगर हम छोड़ दें, स्लो मोशन का बग है। And video four K sixty F P S पे भी आप रिकॉर्ड कर पाओगे, आपको प्ले करके भी दिखा रहा हूँ। Four K sixty F S record किया हूँ, बिल्कुल काम कर रहा है अच्छे तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप आराम से यहाँ पे यूज़ कर पाओगे। अब जी के एम अगर आपको यूज़ करना है तो मैनुअली इंस्टॉल करना पड़ेगा। जी के एम भी इसके अंदर वैसे अच्छे तरीके से काम कर जा रहा है। और अगर हम ओके गूगल की बात करें तो ये भी इसके अंदर काम कर रहा है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। एंड यहाँ पे जो है आपको गैलरी एक बार दिखा दूँ तो गैलरी भी लेटेस्ट ही मिलने वाली है, क्योंकि यहाँ पे आपको सारे के सारे जो फिल्टर्स हैं वो लेटेस्ट मिल जाएंगे, सेटिंग्स की जो मिलती है वो लेटेस्ट मिल जाएगी, एंड स्काई जो है वो आपको मिल ही जाता है। सेटिंग्स आप देखोगे तो लेटेस्ट है, और ऊपर सर्च बार भी मिल जाता है जो कि लेटेस्ट गैलरी पे अभी हमें देखने की ये मिल रहा थी। इस तरीके से जो है ये सारी चीज़ें आपको मिल जाती है। यहाँ पे फाइल मैनेजर जो है लेटेस्ट रहने वाला है। अगर हम प्ले स्टोर की बात करते हैं तो प्ले स्टोर आपको यहाँ पे जो है बिल्कुल सर्टिफाइड मिल जाएगा, यानी कि सेफ्टी नेट बिल्कुल पास मिलता है इसके अंदर में। तो बैंकिंग ऐप आप विदाउट रूट भी यूज़ कर पाओगे। ये सारी चीज़ें मिलती हैं। अब यहाँ पे टूल्स के अंदर में हमारा जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिया गया है, इसका जो क्वालिटी है वैसे आपको यहाँ पे जो है हंड्रेड एमबीपीएस तक का मिलेगा, जो फ्रेम रेट है नाइन्टी प्लस तक का देखने को मिल जाता है। कॉलिंग के अंदर में हमारा वॉल्टी काम करे, कैरियर वीडियो कॉल आपका बिल्कुल इसके अंदर वर्किंग मिल जाता है। और जो ब्लूटूथ है मीडियम कॉलिंग दोनों पे काम कर रहा है, वाईफाई कॉलिंग भी बिल्कुल इस तरीके से काम कर रहा है। अगर हम यहाँ पे प्रॉक्सिमिटी सेंसर के बारे में बात करें तो ये भी जो है इसके अंदर काम कर रहा है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। और कॉल रिकॉर्डिंग तो बिल्कुल वर्किंग ही रहेगा, MIUI डायलर मिलता है। यानी यहाँ पे एन टू स्कोर six lakh ninety four thousand two hundred sixty five हमें एन टू टू स्कोर देखने को यहाँ पे मिला है। वहीं सी पी यू थ्रोटल अगर हम देखते हैं तो इसके अंदर नाइन्टी टू परसेंट तक जो है हमें मैक्स परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल जाती है। और गीकबेंच स्कोर में सिंगल स्कोर जो आया है इसके अंदर में नाइन एट सेवन आया है और मल्टी के अंदर में थ्री थ्री जीरो वन देखने को मिला है। और अब यहाँ पे वाइड वाइन एल वन देखें तो इसका भी सपोर्ट देखने को हमें यहाँ पे मिल जाता है। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा इंस्टॉलेशन आपको समझा देता हूँ इस रोम का। सबसे पहले तो आप जिस भी रोम पे रहो, MIUI अगर आप यूज़ करें तो उसके भी आप पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में जाना, प्राइवेसी में जाना और सबसे पहले आप इंक्रिप्शन चेक करना। जैसे कि मेरा नॉट इंक्रिप्टेड है, अगर आपका इंक्रिप्टेड होगा तो यहाँ पे सिर्फ इंक्रिप्टेड लिखा होगा, तो ये चीज़ चेक कर लेना। अगर आप किसी कस्टम रोम पे हो तो उस पर भी सिक्योरिटी पे जाओगे तो वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो चेक कर लेना चीज़, क्योंकि अगर आप इंक्रिप्टेड हुए फिर आपको फॉर्मेट डाटा करना पड़ेगा, तो आप अपना डाटा जो है कॉपी कर लेना। अगर आप नॉट इंक्रिप्टेड हो तो भी हमेशा कॉपी करके रखा करो। उसके बाद कोई भी आप सिक्योरिटी लॉक स्क्रीन लगा रखो रिमूव कर देना, एम आई अकाउंट हो या फिर गूगल अकाउंट हो, वो सब हो सके तो रिमूव आप कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना रोम डाउनलोड करना है, सिंपली ये रोम कर लेना। और मैं ऑरेंज फॉक्स से फ्लश किया तो Orange Fox Recovery रख लिया हूँ। अगर आप T W R P use करते हो तो टी डब्ल्यू आर पी आप जो रिकवरी जो वर्जन यूज़ करो वही आपको डाउनलोड करके रख लेना है और रोम के साथ में ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। एंड उसके बाद अपने फ़ोन को आपको ऑफ कर देना है सिंपली। अगर आप रिबूट रिकवरी कर सकते हो रोम से ही डायरेक्ट तो आप वहाँ से भी रिकवरी पे जा सकते हो। एंड फ़ोन ऑफ करने के बाद वॉल्यूम अप एंड पावर बटन को होल्ड करके थोड़ी देर रखना, जैसे फ़ोन का लोगो आता है सिंपली छोड़ देना, आप अपनी रिकवरी पे बूट कर जाओगे जो भी आप रिकवरी यूज़ कर रहे हो। अब रिकवरी के अंदर आने के बाद आपको यहाँ पे कुछ भी वाइप नहीं करना है, सिंपली आपको अपने रोम को फ्लश कर देना है। सिंपली आप जहाँ पे रखे हो उस फोल्डर पे जा करके रोम को सेलेक्ट करना है और रोम को सिंपली यहाँ पे फ्लश कर देना। मैं सिर्फ आपको समझा रहा हूँ। तो रोम फ्लश हो जाएगा, रोम जैसे ही फ्लश हो जाएगा तो वाइप कैच भी आपको नहीं करना। रोम फ्लश होने के बाद आपको क्या करना है, अगर आप T W R P use करो तो अपना जो है एडवांस वाले ऑप्शन में जाओगे और वहाँ से रैम डिस्क जो है वहाँ से जाके इंस्टॉल कर देना अपनी टी डब्ल्यू आर पी को। और ऑरेंज फॉक्स हम यूज़ करें तो सिंपली यहाँ पे फाइल में जाके ऑरेंज फॉक्स को फ्लश कर देना रोम के बाद में, और उसके बाद रिबूट टू रिकवरी करना है। ये चीज़ आप ध्यान रखना, रिबूट टू रिकवरी आपको करना, चाहे T W R P use करो या फिर आप orange fox. Simply ROM flush करने के बाद, रिकवरी फ्लश करने के बाद रिबूट टू रिकवरी करना है। उसके बाद आपको जो नॉट इंक्रिप्टेड है उनको सिंपली वाइप पे आके एडवांस वाइप यहाँ पे जो दिया गया है इस पर डॉल्विक और आपका जो मेटा डेटा दिया गया है और डेटा, इन तीनों को वाइप करके रिबूट कर देना जो नॉट इंक्रिप्टेड से आ रहे हैं। अगर आप किसी इंक्रिप्टेड से आ रहे हो तब फिर आपको रिबूट टू रिकवरी करने के बाद सिंपली फॉर्मेट डाटा करना है, उसके बाद ही रिबूट करना है। यानी कि यहाँ पे आप करके फॉर्मेट डाटा करना है इस तरीके से यस लिख करके सिंपली यस लिखना है, फॉर्मेट करना है, उसके बाद आपको रिबूट कर देना जो इनक्रिप्टेड हैं। जो नॉट इनक्रिप्टेड से आ रहे हैं उनको फॉर्मेट की ज़रूरत नहीं, सिर्फ वो तीन ऑप्शंस वाइप करके रिबूट कर देना, बस इतना आपको ध्यान रखना है। नॉट इनक्रिप्टेड वाले फॉर्मेट नहीं करेंगे, लेकिन जो इनक्रिप्टेड वाले हैं उनको फॉर्मेट करके ही रिबूट करना है। नॉट इनक्रिप्टेड वाले वाइप सिर्फ करना है, वो तीन ऑप्शन जो आपको बताया है वो करके आपको रिबूट कर देना। बट रोम फ्लश करने के बाद रिकवरी अपनी फ्लश कर लेना, चीज़ ध्यान रखना। कोई कन्फ्यूजन हो तो कमेंट में आप पूछ सकते हो। एंड यहाँ पे अब हम बात करें, यहाँ पे इसका जो गेम टर्बो दिया गया है, यहाँ पे आपको गेमिंग मोड मिल जाता है जिसमें आप बैलेंस या फिर परफॉर्मेंस का ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो। और इसके अंदर जो वॉइस चेंजर दिया गया है ये भी काम कर रहा है, इसको भी चेक किया, ईयरफोन के साथ है, नॉर्मल स्पीकर दोनों के साथ काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। वॉइस चेंजर आप अच्छे तरीके से यूज़ यहाँ पे कर पाओगे। अब ग्राफिक की तरफ चलते हैं तो ग्राफिक वैसे जो डिफॉल्ट हमें मिलता है Mi 11X में वही रहने वाला है, यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा नहीं मिलने वाला है, यानी कि नाइन्टी प्लस का अनलॉक फिलहाल नहीं मिलता है। और गेमिंग की बात करें तो गेमिंग भी इसके अंदर काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है, काफ़ी कम काफ़ी हल्के लैग ज़रूर यहाँ पे मिल जाते हैं, बिल्कुल स्मूथ भी नहीं है, हल्के लैग्स मिल रहे हैं गेमिंग के अंदर में, बट फिर भी आपको अच्छी परफॉर्मेंस के साथ देखने को यहाँ पे मिल जाता है। बैटरी बैकअप भी वैसे अच्छी आपको मिल जाती है इसके अंदर में, और मेन जो परफॉर्मेंस है वो तो अच्छी मिलती है, बट जैसे कि हैवी अगर आप गेमिंग खेलते हो उस टाइम आपको ज़रूर थोड़ा फ़र्क देखने को मिलेगा इसके गेमिंग को लेकर के, उस टाइम पर आपको थोड़ा फ़र्क देखने को मिलेगा गेमिंग में, इसका जो है थोड़ा लैगिंग जो है वो थोड़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी, बट नॉर्मल में उतना कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ने वाला। टी डी मीडियम अगर आप खेलते हो तो उसमें कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ने वाला, बट क्लासिक में थोड़ा क्लोज रेंज उन सब फाइट पे आपको थोड़ी दिक्कत ज़रूर हो सकती है। बट यहाँ पे परफॉर्मेंस जैसे कि बताया थोड़ी सी यहाँ पे लैग करता है, बट बैटरी अच्छी है और एनिमेशन आपको काफ़ी अच्छी मिल जाते हैं। यूआई के मामले में दिक्कत नहीं है, एनिमेशन भी काफ़ी अच्छे हैं और जो थोड़े बहुत कस्टमाइजेशन मिलती है वो भी आप आराम से यूज़ कर पाओगे। कस्टमाइज़ करना चाहो अपने कंट्रोल सेंटर को तो वो भी आप कस्टमाइज़ कर पाओगे इसके अंदर। तो यही सारी चीज़ें थी। और जैसे कि इंस्टॉलेशन के बारे में बताया, अगर कोई किसी को किसी को कोई डाउट कन्फ्यूजन हो तो कमेंट में पूछ सकते हो। और वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.